आदर ने ओ, अध्यक जी, आदर ने राश्य अध्यक जी, प्रदीब यादव जी, अनिल दोरे जी, संजुक अट्यार जी, हमारे प्रदेश अध्यक जी, मंच पे उपस्त सभी समाजवादी नेतागर्ण, हमारे जुनोंने आज पार्टी जॉइन करी है, रामच वर्मा जी, जो पूर्स आंसर है, उनका हम स्वागत करते हैं, मंच पे उपस्त सभी नेतागर्ण, समाजवादी पार्टी के, बस्पागे, हमारे समाजवादी काल करतागर्ण, बस्पागे सभी काल करतागर्ण, हमारे नौजवान साथियों, हमारे किसान भाईयों, महलाएं और हमारे पच्चकार बंदुओं, मैं सबसे पहले आप सबका और कन्नोज़ की जंता का आप सबका बहुत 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 अभाद और धन्यवाद देना चाहूंगी, कि आप में मुझे यहां से सांसु चुन के भेजा है, और एक बाद सिर्फ मुझे पार्टी ने मौका दिया है, और आप सभी ने मौका दिया है कि इस बार मैं फ्रेच नाव लड़ रही हूँ, और मुझे पूरी उमीद है और भरोसा है कि क्यूंकि अपको गजबंदन का भी साथ है, बहुत मजबूत गजबंदन का साथ है ये, और इस गजबंदन के साथ हम बहुत बहुत ज़ादा वोटों से इस बार संसुत में पहुशने जा रहे हैं। कन्योच हमेशा से समाजवादिये का गड़ रहा है और मैं आपको भरोसा दिलाती हूँ, कि जिस तरव कन्योच का विकास हमारी प्राथमिक्ता रहा है, आने वाले समय में भी कन्योच का विकास ही हमारी प्राथमिक्ता रहेगा। जब समाजवादी सरकार बनी थी अब मैं बोलू पहले आप सब शोर बचा लीजे फिर मैं बोलूगी जितना बचारा चाहे अब बोलू समाजवादी सरकार ने ऐसे एतहासे काम करके दिखाए है जो फिछले 70 सालों में किसी भी सरकार ने नहीं करके दिखाए है यह मेरा मानना है ऐसी सरके फुल विजली का काम हो चाहे हमारी माताओं मेहनों को पेंजन देने का काम हो चाहे गरवती मैलाओं के लिए अंबुलन्स दिलाने का काम हो चाहे 108 अंबुलन्स दिलाने के लिए काम किया गया हो चाहे UP 100 नमबर देने का काम हो ऐसे एपहासे काम बेरा मानना है और मैं जानती हूँ आप सबका भी यही मानना होगा कि एते हैंसे कम किसी भी सरकार ने नहीं करे हैं और जब से ये डबल इंजिन वाली सरकार आई है तब से मैं मांती हूँ जो भारत माता की जय कहते हैं हम भी भारत माता की जय कहते हैं और हमारी भारत माता जो विकास आती है जो चाहती है कि उनके बच्चे आगे बड़े जो च अब ये आप सबकी जिम्मेदारी है कि आप को हमारी भारत माता को अजाद कराना है खराएंगे कि नहीं कराएंगे डबल इंचिन वाली सरकार फेल हो गई है कि नहीं हुई है इनकी रिपोर्ट कार्ट का समय आ गया है कि नहीं आया है जो लोग मेरी रिपोर्ट कार्ट बना रहे हैं मैं उनसे पूछना चाहती हूँ आप सबसे पूछना चाहती हूँ कि मैं सवाल करूँगी आप हा या ना में जवाब देंगे तो रिपोर्ट कार नमबर वन जी एस्टी फेल है कि नहीं है रोजगार दिये कि नहीं दिये है कि नहीं बना है मैलाओं के प्रती अच्चार शोशन बड़ा है कि नहीं बड़ा है तो आप इनकी रिपोर्ट कार्ड में कितने मार्ट रेंगे मैं आप सभी से निवेदन करने आई हूँ कि ये चुनाव बहुत ही महस्वपून चुनाव होने जा रहा है क्योंकि ये चुनाव देश की दिशा को बदलेगा देश के विकास को आगे ले जाने वाला चुनाव है आपके भविश्य का चुनाव है और अगर इस बार क्योंकि गडबन में साथ है चूक हो गई तो मैं समझती हूँ देश बहुत पिछर जाएगा आप लोग बहुत पिछर जाएंगे और मुझे पूरा भरोसा है कि आप विकास को चुनेंगे और ऐसी धोकेवा सरकार जो लोगों के बीच में जो लोगों को लडाती है जो लोग में ध्रम खलाती है जो आपस पर लगाती है आप इसको नकारने का काम करेंगे इस बार मैं आप सभी की बहुत अभारी हूँ कि आप सब यहाँ पर आए हैं और सादा गफ नहीं लोगी क्योंकि राश्टर जिर्जी को भी बोलना है तो इनी शब्दों के साथ मुझे पूरा विश्वास है कि आप पर्नोच से समाजवादी बार्टी को जिताएंगे और जो विकास की गंगा यहाँ पर रुख गई है उसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे आपका भाब भाब अभार और भाब धन्यवाद झाल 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 झाल